कुंभ राशि, जिसके लिए तड़प रहे थे वो आपको मिल जाएगा, लेकिन इन बातों का ध्यान जरूर रखना होगा। Namaskar dosto, जय भोलेनाथ। दोस्तों, आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, हाल ही में हुआ मूल्यांकन आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरे लोग काम में आपके नेतृत्व कौशल को नोटिस कर रहे हैं। सामाजिक स्थिति में बदलाव अभी क्षितिज पर है। अगर इस समय धन की कमी है तो चिंता ना करें, क्योंकि आय का कोई नया स्रोत आपको इस तनाव से मुक्त करेगा। आप अपने काम को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त हैं, किंतु प्रशंसा की कमी से निराशा होगी। भावुकता आज आपको बेचैन कर सकती है। असंतोष सफलता की पहली आवश्यकता है, इसलिए इस बेचैनी का सही से उपयोग करें। दुनिया में कुछ भी मुफ्त में नहीं मिलता। सफलता जैसे कीमती चीज पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका सामान्य सा राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। बदलाव जरूरी है, इसलिए इसे स्वीकार करेगा। अभी आराम करें और मार्गदर्शन के सपनों की तलाश करें। हाल ही में हुई कोई हानि, चाहे वो आर्थिक हो या फिर किसी खास व्यक्ति की, आपको परेशान कर सकती है। अकेलेपन का यह दौर अस्थायी है, जो नए दृष्टिकोण को प्रदान करेगा। अपने दिल में छिपी इच्छाओं को अभिव्यक्त दीजिए। एकरसता और बोरियत से छुटकारा पाकर आपकी कल्पना बढ़ेगी। एक अचानक और अनियोजित यात्रा की संभावना बन रही है। यह यात्रा आपके लिए नए विचार और अनुभव लाएंगी। यदि लोग आपके लक्ष्य पर हंस नहीं रहे हैं तो समझो आपका लक्ष्य बहुत छोटा है। दोस्तों, अब बात करते हैं कौन सी बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में। आपका छोटा भाई अचानक आर्थिक या फिर पेशेवर लाभ का जश्न मनाने के लिए आपसे मिल सकता है। लोगों से मिले जुले और अपने आकर्षण को दूसरों को दिखाएं। नेटवर्किंग के लिए यह अच्छा समय है। दोस्तों, किसी प्रियजन को अपने साथ समय और ध्यान की आवश्यकता हो सकती है। अस्तित्व के नए प्रयोजन और आयाम आपकी कल्पना शक्ति को बढ़ाते हैं। आप में से कुछ के लिए धन की जरूरत उनका समय और ऊर्जा का बड़ा हिस्सा ले रही है। किसी की मदद लेते हुए सावधानी बरतेगा। दुख की बात यह है कि वक्त गुजरता जा रहा है। खुशी की बात यह है कि अभी भी वक्त है। जो भी कार्य कर रहे हो, चाहे वो छोटा हो या फिर मोटा हो, उसमें आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि अभी भी वक्त है, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा है। दोस्तों, जो आप कार्य कर रहे हैं उसके लिए एक सही समय आप चुनिएगा, एक डेट फिक्स करेगा, उस समय तक, उस डेट तक आप उस कार्य को जरूर पूरा करेंगे। इस आत्मविश्वास के साथ उस कार्य में लगेगा, तभी वह काम समय से पहले पूरा होगा।
दोस्तों, आप बात कर रहे थे जिसके लिए तड़प रहे थे वह आपको मिल जाएगा, ऐसा हमने क्यों कहा, विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, अगर आप किसी लव लाइफ में हैं या फिर किसी से प्यार करते हैं और उनकी तलाश में या फिर उनकी मिलने की आप बहुत कोशिश कर रहे हैं, उनकी तरफ से जो भी जवाब आएगा उसका भी आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो ऐसे में आपको उनकी तरफ से एक बड़ी खुशखबरी मिलने सुनने को मिल सकती है, उनकी तरफ से हाँ सुनने को आपको मिल सकता है। साथ ही साथ जिस कार्य के लिए या फिर जिस प्रोजेक्ट के लिए आप कड़ी मेहनत कर रहे थे, जी जान लगा रहे थे, वह भी प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है। दोस्तों, नौकरी पेशा लोगों को पदोन्नति की आस बहुत बड़ी लगी रहती है, पदोन्नति की आस भी आपकी पूरी होने वाली है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आपका लव राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह राशिफल के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगी, जिससे आप आने वाले दिनों के बारे में पहले से अनुमान लगा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम चल रही है या फिर कोई परेशानी आपको बार-बार सता रही है, उसका अगर हल ज्योतिष शास्त्र के अनुसार और कुंडली के आधार पर जानना चाहते हैं तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथवा व्हाट्सएप मैसेज करें, हमारे तरफ से रिप्लाई झट से मिल जाएगा और आपके सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान भी किया जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपका लव राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों, आपका लक पूरी तरह से आपके साथ है, इसलिए इस दिन को पूरा तरह से एंजॉय करेगा। किसी खास की तलाश है तो कॉलेज के समूह में कोई आपका इंतजार कर रहा है। रिश्ता अगर पुराना है तो इसकी खुशबू को बरकरार रखने के लिए कोशिश करते रहेगा। आपको अपने जीवन के महत्वपूर्ण कार्य में किसी सहायता की तलाश है और आपका लवर या फिर जीवन साथी इसमें आपका पूरी तरह से सहयोग करेंगे। आपका मूड भी सुखद और रोमांटिक है, इसलिए यह खुशनुमा क्षण आपके प्यार के बंधन को और भी मजबूत कर देंगे। प्यार के इन मोमेंट्स को हमेशा संजो कर रखेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्ती या फिर रिश्तों की अहमियत आप अच्छे से जानते हैं और यही कारण है कि आप जीवन के हर पल को खुलकर जीते हैं। अपनी भावनाओं को व्यक्त करें, लेकिन ध्यान रखें इनसे किसी को ठेस ना पहुंचे। दोस्तों, व्यापार या फिर धन के मामलों में समस्या या फिर बाधा का सामना कर सकते हैं। भावनाएं और संबंध इस समय आपके लिए अधिक महत्वपूर्ण है। आपको अपने धन से जुड़े मामलों पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। परेशानियों को दूर करने में आपके दोस्त मदद कर सकते हैं। धन और प्यार दोनों आपके पक्ष में है। जीवन के इस चरण को स्वीकार कर इसका पूरा आनंद लीजिएगा।
अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो व्यावसायिक क्षेत्र में आगे बढ़ने के नए मौके मिलेंगे। अगर आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो इसके लिए दिन बहुत ही शुभ रहेगा। आपको अपनी ताकत व रुझान का विश्लेषण करना चाहिए। इससे आने वाले समय में आपको धन लाभ जरूर होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों, ध्यान रखें कि आप अच्छी चीज़ों को अपनाएं ताकि आप खुद को प्रोत्साहित कर सकें। आप खुद को खुशनुमा बनाए रखें, इससे आपको शांति मिलेगी। आपके सकारात्मक व्यवहार का असर आपकी सेहत पर ही नहीं बल्कि आसपास के लोगों पर भी पड़ेगा। सेहत अच्छा रखने के लिए व्यायाम, योगा और ध्यान जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ बाहर की चीज़ों का खाना, जो भी बाहर की चीज़ खाते हैं उसको आप बंद करिएगा। दोस्तों, बाहर की तली भुली चीज़ें या फिर फास्ट फूड आपको फैटी बनाएगी और आपके स्वास्थ्य को भी खराब करेगी। बाहर का खाना बिल्कुल भी मत खाएगा, कभी कभार खाए तो चलेगा, लेकिन बार बार बाहर का खाते हैं तो इसका ध्यान आपको रखना होगा। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आपका जो कि कुंभ राशिफल रहने वाला है। वीडियो में बताई गई जानकारी जो कि ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या फिर इनका उपयोग भी करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली सा बदलाव हो सकता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह राशिफल के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगी, जिससे आप आने वाले दिनों के बारे में पहले से अनुमान लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।